Welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करें question number 17। The central hall of a school is 80 metre long. तो सेंट्रल हॉल मान लीजिए स्कूल का है, कह रहा है कि 80 मीटर लॉन्ग है, ठीक है, मतलब कि ये मान लेते हैं हम 80 मीटर है, ठीक है, and 80 metre 8 metre high, 8 metre जो है ये हाई है। अब जो है ब्रेथ का जो लेंथ है, जो ब्रेथ है वो नहीं दिया है, ठीक है, तो B is not given. Okay, it has 10 doors, तो 10 डोर्स है इसके, मैंने बना दिया यहाँ पर, देखिए ये आपका एक first door, second, third, fourth, ठीक है, fifth, six, seven, eight, nine, ten. अच्छा, मतलब कि सिक्स टेन डोर्स हैं, क्योंकि बड़ा सा बिल्डिंग है ना, इसलिए 10 डोर्स है इसमें। और इसका साइज दे दिया है, देखिए जो डोर्स होंगे वो इसका साइज क्या होगा, length into breadth, rectangular size होगा, तो दे दिया है 3 मीटर का लेंथ है और 1.5 मीटर का ब्रेथ है ईच डोर का, ठीक है। अब कह रहा है कि 10 विंडोज भी हैं, जो ये विंडोज हैं वो भी 10 है। कह रहा है कि 1.5 मीटर लेंथ है और 1 मीटर ब्रेथ है। तो मैंने थोड़ा सा इसमें गलत बना दिया है इसका जो फिगर है, क्योंकि यहाँ पर जो विंडोज़ का जो साइज़ है वो डोर से बड़ा दिख रहा है, लेकिन डोर से डोर जो है बड़ा है इससे, विंडोज़ से, ठीक है, इसमें थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है, तो सॉरी फॉर दैट। खैर, हमारा जो यहाँ पर मेन पर्पज़ है वो है सॉल्व करना क्वेश्चन को, ना कि यहाँ पर इमेज का साइज देखना है कि नहीं। तो हम यहाँ पर बस आपको रेलिवेंट करने के लिए बता दिए हैं कि ऐसा साइज है। अब करना क्या है, अब कह रहा है कि if the cost of if the cost of white washing the walls of the hall at the rate of 1.20 per meter square is rupees 2385.60, find the breadth of the hall. तब जो है ब्रेथ ऑफ द हॉल बताना है। ब्रेथ मतलब कि ये बताना है कि ये लेंथ कितना होगा, दिस बी, मान लीजिए कि बी है ब्रेथ, यहाँ से लेकर के यहाँ तक, बताना है कि ये लेंथ क्या होगी। कैसे निकालेंगे, सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, देखिए यहाँ पर हम इक्वेशन का यूज करेंगे, ठीक है। सबसे पहले क्या करना है, जितना भी व्हाइट वॉश किया जा रहा है, व्हाइट वॉश, क्योंकि व्हाइट वॉश करने का जो कॉस्ट है वो दे दिया है, तो जो इसके 4 वाल्स हैं और 4 वाल्स पर ही ये जो डोर्स हैं या विंडोज हैं बने हुए हैं, ठीक है। तो हम पहले क्या करेंगे, पहले पहले हम जितना भी व्हाइट वॉश किया गया है वॉल को, उस व्हाइट वॉश किए गए वॉल का एरिया फाइंड करेंगे पहले। और वो कैसे फाइंड करेंगे, जो यहाँ पर दिया हुआ है ना, रेट दिया हुआ है यहाँ पर, ये रेट दिया हुआ है, यहाँ पे कॉस्ट दिया हुआ है, मतलब कि कॉस्ट दिया हुआ है, राइट। तो कॉस्ट और रेट इन दोनों का यूज करके हम निकाल लेंगे area of the white washing, ठीक है। तो करेंगे कैसे हम, पहले हम क्या करते हैं, इसमें मान लेते हैं कि इसका टोटल जो एरिया व्हाइट वॉश किया जा रहा है वो एक्स मीटर स्क्वायर है, ठीक है। Let the Total area which is white washed, ठीक है, which is white washed be x square, ठीक है, हमने मान लिया एक्स स्क्वायर नहीं, एक्स मानिए, x metre square, x metre square हमने मान लिया कि जो वाइस वाइट वॉश किया जा रहा है, ठीक है, वॉल्स के जितना भी एरिया, मतलब कि वो एरिया वही होगा जो पूरे इस फोर वॉल्स के एरिया में से जब विंडोज़ का एरिया, जो टेन विंडोज़ हैं और टेन जो डोर्स हैं, इनके एरिया जब माइनस कर देंगे तभी निकलेगा। तो वही हमने मान लिया कि एक्स मीटर स्क्वायर है मान लीजिए। तो अब कह रहा है कि 1.20 पर मीटर स्क्वायर के हिसाब से इतना टोटल कॉस्ट, जो कॉस्ट है वो हुआ। तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं ना ऐसे कि सिंस दिया हुआ है कि कॉस्ट ऑफ, लिखा है cost of one metre square, ऐसे लिखते हैं सही रहेगा, cost of white washing, cost of white washing one metre square of area, ठीक है। तो वन मीटर स्क्वायर एरिया का जो व्हाइट वॉश करने का जो कॉस्ट है वो दे दिया है वन पॉइंट टू जीरो रुपीज़, ठीक है। तो हम यहाँ पर निकाल सकते हैं कि हम और ये भी जानते हैं कि कॉस्ट ऑफ, जो कॉस्ट ऑफ वाइट वॉशिंग कितना, एक्स मीटर स्क्वायर, जो हमने माना है यहाँ पर टोटल एरिया जो व्हाइट वॉश किया जा रहा है वो एक्स मान लिया हमने, तो एक्स मीटर स्क्वायर का जो एरिया का जो व्हाइट वॉश करने का जो कॉस्ट है वो भी दे दिया है, ये दे दिया है two thousand three hundred eighty five point six zero rupees, ठीक है। तो अब ये बताइए यदि एक्स मीटर स्क्वायर का दे दिया है तो हम ये जानते हैं कि यदि एक्स वन मीटर स्क्वायर का एरिया, वन मीटर स्क्वायर का जो कॉस्ट है वो वन पॉइंट टू जीरो है, तो एक्स स्क्वायर का क्या होगा, एक्स मीटर स्क्वायर का क्या होगा, वन पॉइंट टू जीरो में यदि एक्स से मल्टीप्लाई कर देंगे तो निकल जाएगा। मीन्स एक्स में यदि मल्टीप्लाई कर दें वन पॉइंट टू जीरो से, ठीक है, क्योंकि वन मीटर स्क्वायर का कॉस्ट है वन पॉइंट टू जीरो, तो एक्स मीटर स्क्वायर का मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो x into one point two zero metre, ये जो पूरा टोटल हो गया कॉस्ट ऑफ वाइट वॉशिंग, और ये हो जाएगा two thousand three hundred eighty five, ये पहले से दे दिया है तो इसके बराबर होगा, ठीक है। अब यहाँ से हम x फाइंड कर लेंगे। X क्या है, area which is white washed, जो एरिया व्हाइट वॉश की जा रही है उसकी एरिया x है, ठीक है, वही x निकल जाएगा यहाँ से। मतलब कि फाइनली हम कर सकते हैं two thousand three hundred eighty five point six zero whole upon one point two. देखिए ध्यान दीजिएगा यहाँ पे, यहाँ पर एक्चुअली ऊपर जो लिखा हुआ है वो टोटल कॉस्ट है, ठीक है, total cost of white washing, और नीचे क्या है, रेट ऑफ कॉस्ट है। तो हम एक्चुअली जब एरिया निकालते हैं तो हम ऐसे भी कर सकते हैं, एक फार्मूला आप रट सकते हैं इसको या याद कर सकते हैं कि area is equal to total cost, total cost upon, upon rate, upon sorry यहाँ पे होगा रेट, रेट, ठीक है। तो यहाँ पर 1.20 क्या है, रेट ही तो है, मतलब 1.20 पर मीटर स्क्वायर के हिसाब से चल रहा है। तो यहाँ पर डिवाइड करने के बाद ये एक्स क्या आया, व्हाइट वॉश की एरिया, मतलब जितना भी वॉल का व्हाइट वॉशिंग किया जा रहा है उसका एरिया निकल जाएगा। और यहाँ से डिवाइड करके निकाल लेते हैं। देखिए यहाँ पर डेसिमल हम यहाँ पे हटा सकते हैं दोनों का, क्योंकि दोनों सेम पोजीशन पर है, तो 100 से ऊपर और 100 से नीचे मल्टीप्लाई कर देंगे तो हट जाएगा। मीन्स फाइनल लिख सकते हैं हम two three eight five six upon लिख सकते हैं वन टू, ठीक है। अब यहाँ 12 से कैंसिल आउट करते हैं तो टू वन जा, टू से करते हैं, टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू से करते हैं यहाँ पर टू वन जा टू, टू वन जा टू, वन बचा एटीन, टू नाइन जा एटीन, टू टू जा फोर, टू एट जा सिक्सटीन, ओके। अब यहाँ सिक्स से कैंसिल आउट कर लेते हैं डायरेक्ट, सिक्स वन जा सिक्स, यहाँ हो जाएगा सिक्स वन जा सिक्स, यहाँ पे सिक्स कैंसिल आउट होगा तो इलेवन में क्या बचेगा, फाइव बचेगा, फिफ्टी नाइन हो गया। और फिफ्टी नाइन, सिक्स सेवन जा, सिक्स सेवन जा फोर्टी टू होता है, सिक्स नाइन जा फिफ्टी फोर होगा, सिक्स नाइन जा हो जाएगा फिफ्टी फोर, और ये फिफ्टी नाइन था तो फिफ्टी फोर फाइव बचा, फिफ्टी टू हो गया, सिक्स एट जा फोर्टी एट, फिर फोर बचा फोर्टी एट, सिक्स एट जा forty eight, means one thousand nine hundred eighty eight आएगा। मतलब कि यहाँ पर जो एरिया आ गई वो आ गई one thousand nine hundred eighty eight metre square. ये एरिया जो आया है क्या है बताइए, ये जो एरिया है जितना व्हाइट वॉश बस किया जा रहा है उसी के एरिया है। मतलब कि फोर वाल्स में से, एरिया फोर वाल्स में से यदि आप टेन विंडोज का और टेन डोर्स का एरिया माइनस कर दो तब निकलेगा area of that area which is being white washed, ठीक, ठीक है। मतलब ये एरिया जो है ना one thousand nine hundred eighty eight metre square, ये है वही एरिया। तो हम वो एरिया अलग तरीके से फाइंड करेंगे अभी। तो पहले हम थोड़ा सा यहाँ फाइंड कर लेते हैं। वी हैव क्या, area of, area of ten doors equal to क्या हो जाएगा, ten into area of one door. तो ten into area of one door तो कितना हो जाएगा देख लेते हैं। तो टेन मल्टीप्लाई कर लेंगे, एरिया ऑफ वन डोर का क्या होगा, लेंथ इंटू ब्रेथ। तो यहाँ पर डोर्स का एक का दिया three metre into one point five metre, तो यहाँ लिख देंगे three into one point five metre, यहाँ भी ये मीटर ही है। तो मल्टीप्लाई करेंगे कितना आएगा, देखिए three, one point five, one, one point five में थ्री से करेंगे तो क्या आएगा, फिफ्टीन थ्री जा फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव मीटर से मल्टीप्लाई करेंगे फोर्टी फाइव ही आएगा डायरेक्टली, मतलब फोर्टी फाइव मीटर स्क्वायर आ गई एरिया टेन, टेन, डोर्स की।
अब निकाल लेते हैं एरिया ऑफ टेन विंडोज। तो टेन विंडोज की जो एरिया होगी वो होगी ten times area of one door, sorry area of one window, right, one window मतलब कि ten multiplied by one window की एरिया कितनी होगी, यहाँ पर देखिए ये दिया हुआ है वन पॉइंट फाइव में यदि वन से मल्टीप्लाई करेंगे मतलब कि हो जाएगा वन पॉइंट फाइव ही आएगा ये finally. One point five metre square means multiply कर देंगे तो मिल जाएगा फिफ्टीन मीटर स्क्वायर। तो हमने ये निकाल लिया टेन डोर्स का, टेन विंडोज का। अब क्या करना होगा कि हमें वो एरिया निकालनी है जो व्हाइट वॉश किया जा रहा है। तो area of the room of the hall which is being white washed, तो जो व्हाइट वॉश किया जा रहा है उसकी एरिया हमने निकाल लिया यहाँ पर, ठीक है, वो निकला है कितना one thousand nine hundred eighty eight metre square. अब यही एरिया हम अलग तरीके से फाइंड करेंगे यहाँ पर, और उसी में बी जो ब्रेथ है ना वही फाइंड आउट हो जाएगा, ठीक है, समझिए ध्यान से। अब ये जो पूरा फोर वाल्स का जो एरिया का फॉर्मूला है वो हम लगाएंगे, मतलब कि लिखेंगे यहाँ पर area of, area of the four walls, four walls, और इसमें से यदि हम माइनस कर दें area of ten, area of ten क्या doors plus area of ten windows, ठीक है, टेन विंडोज, ये जो टोटल एरिया होगी यदि माइनस कर देंगे एरिया ऑफ फोर वाल्स में से तो निकलेगा ये one thousand nine hundred eighty eight के इक्वल, ठीक है। अब हम यहाँ से निकाल लेते हैं, देखिए एरिया ऑफ फोर वाल्स क्या होगा, ये होगा two times H L plus B, ठीक है। देखिए यहाँ बी आ गया, यही ब्रेथ आपको निकालना है। तो बी मान लीजिए ब्रेथ है, minus area of ten doors और टेन विंडोज का क्या होगा, देखिए फोर्टी फाइव प्लस फिफ्टीन करेंगे तो माइनस में हो जाएगा forty, forty five plus fifteen equal to हो जाएगा one thousand nine hundred eighty eight. अब यहाँ से देखिए two times, two times H कितना है, एच हाइट आपकी है एट मीटर, एल कितना है लेंथ है एट्टी है, प्लस बी नहीं पता, बी को ऐसे रख दीजिए, माइनस यहाँ ऐड कर दीजिए कितना होगा फोर्टी फाइव और फाइव कितना हो जाएगा फिफ्टी, फिफ्टी और टेन सिक्सटी हो जाएगा, is equal to one thousand nine hundred eighty eight. अब यही इक्वेशन सॉल्व करना है आपको बस। देखिए यहाँ पर टू एट जा क्या हो जाएगा, टू एट जा सिक्सटीन हो जाएगा, सिक्सटीन टाइम्स ये ब्रैकेट में रहेगा एट्टी प्लस बी Minus sixty equal to हो जाएगा one thousand nine hundred eighty eight, ठीक है। अब यहाँ से इट इम्प्लाइज, अब देखिए यहाँ पर सिक्सटी को ले जाकर इसमें माइनस करेंगे पहले, तो ये सिक्सटी, ये सिक्सटी से मल्टीप्लाई भी कर देंगे, कितना मिलेगा, सिक्सटीन एट जा वन हंड्रेड ट्वेंटी एट होता है और जीरो बढ़ जाएगा, सिक्सटीन एट जा वन हंड्रेड ट्वेंटी एट और जीरो बढ़ जाएगा, प्लस हो जाएगा सिक्सटीन मल्टीप्लाई करिए बी में तो मिल जाएगा आपको सिक्सटीन बी, फिर माइनस सिक्सटी को आगे ले गए हैं यहाँ पर राइट साइड में ट्रांसपोज कर दीजिए तो प्लस हो जाएगा इसमें आकर के, मीन्स वन इसमें से प्लस करेंगे तो मिलेगा आपको एट, मतलब जीरो को ऐड कर दीजिए एट में तो एट ही रहेगा, और सिक्स को ऐड करेंगे आठ एट में तो कितना मिलेगा फोर्टीन, फोर्टीन का फोर, वन कैरी ओवर और नाइन वन टेन का zero, one carry over one two, two thousand forty eight आ जाएगा, ठीक है। अब जो है फिर यहाँ पर वन थाउजेंड टू हंड्रेड एट्टी को माइनस करेंगे इसमें से, तो यहाँ से मिल जाएगा sixteen B equal to two thousand forty eight में से माइनस कर दीजिए वन थाउजेंड टू हंड्रेड एट्टी। अब कितना आ जाएगा, देखिए एट में से जीरो जाएगा कितना बचेगा, एट बचेगा, और यहाँ पर बचा कितना फोर, फोर्टीन हो गया, फोर्टीन में से एट जाएगा सिक्स, यहाँ बचा नाइन, नाइन में से टू जाएगा सेवन, और यहाँ पे वन बचा, वन में से वन खत्म हो गया, सेवन हंड्रेड सिक्सटी एट बचा। और अब यहाँ से हम निकाल लेंगे, यहाँ से मिल गया क्या हमें, मिल गया हमें सिक्सटीन बी बराबर और सेवन हंड्रेड सिक्सटी एट। अब इट इम्प्लाइज लास्ट में अब हम यहाँ पे कैलकुलेट कर लें बी, बी क्या है, यही ब्रेथ निकलेगा, ठीक है। सेवन हंड्रेड सिक्सटी एट में हम डिवाइड कर लेंगे कितना से, सिक्सटीन से, तो यहाँ से पहले फोर से कैंसिल करते हैं, फोर फोर जो सिक्सटीन होता है, यहाँ करते हैं फोर से, फोर वन जा फोर, कितना बचा थ्री बचा थर्टी सिक्स, फोर नाइन जा थर्टी सिक्स, फोर टू जा एट, ठीक है। अब फिर फोर से करते हैं, फोर वन जा फोर, यहाँ पे फोर, फोर जा सिक्सटीन हो जाएगा, थ्री बचा थर्टी टू और फोर एट जा थर्टी टू, मीन्स ये आ गया आपका फोर्टी एट क्या मीटर। तो forty eight metre is the breadth of this hall, okay, and this is your answer. ये थोड़ा सा लंबा चला गया, मतलब यहाँ पर आपको यूज किया करना पड़ा पूरा कंप्लीट ये, और ये कॉन्सेप्ट जो है आप एकदम समझ लीजिएगा कैसे किया मैंने ये, ठीक है। मतलब कि फोर वाल्स के एरिया में से हम एरिया ऑफ टेन डोर्स और टेन विंडोज का माइनस कर देंगे, तभी तो निकलेगा वो एरिया जो व्हाइट वॉश किया जा रहा है, और व्हाइट वॉश जो किया जा रहा है उसको हमने यहाँ पर निकाल लिया है पहले ही। कैसे निकाला, total cost upon total rate से, टोटल कॉस्ट अपान रेट से, इस फार्मूले से, ठीक है। और इस फार्मूले को हमने बना दिया, यहाँ पर डिराइव भी कर दिया कि कैसे मैंने यहाँ पे किया हूँ, ठीक है। तो होप कि समझ में आ गया होगा आपको। तो thank you so much for watching.